हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Moto Edge forty Neo Android mobile phone में अगर आप कभी भी किसी को कॉल करते हैं तो आपकी जो कॉल होती है वो सेंड नहीं हो पाती है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आप अपने फ़ोन से किसी को कॉल करते हैं और आपकी कॉल जो है वो सेंड नहीं हो पाती, यानी कि लग नहीं पाती, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको सबसे पहले तो करना क्या है, देखिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन की ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन की जो कॉल होती है वो किसी को भी सेंड नहीं हो पाती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको अपने ना मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड आना है। नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये reset WiFi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। अब इसके बाद आपको अगले पेज में रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये रीसेट सेटिंग का ऑप्शन दोबारा टैप करना है। आपको थोड़ी देर में ना नीचे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से आप जो है ना मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो इससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं हो पाती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे ना फ़ोन का सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है, देखिए इसके लिए आपको ना सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये, ये नीचे की साइड ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। तो आपको अगले पेज में, इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं हो पाती है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको ना अपने मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको जो है ना सबसे ऊपर की साइड ये नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम का, इसे टैप करना है। आपका ये एपीएन का पेज मिलेगा, इसमें आपको सबसे ऊपर राइट साइड के टॉप पर थ्री डॉट पे टैप करना है। एक छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में, ये देखिए रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है ना मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपकी फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं हो पाती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है। आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लीजिए, ठीक है। अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को है ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको ना सबसे नीचे की साइड आना है। सबसे नीचे आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, ये सिस्टम का, इसे टैप करना है सिस्टम पे। इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे erase all data factory reset tap करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन में जो कॉल सेंड नहीं हो पा रही है problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस बताया सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं हो पाती है problem आपकी सॉल्व हो जाएगी।